हरे कृष्णा क्लास टेंथ, कैसे हैं आप सभी? आपका फिर से स्वागत है आपके अपने फेवरेट चैनल GYAANI KEEDA में। तो आपको पता है सीबीएसई ने अपना स्टैंडर्ड और बेसिक दोनों का Sample Paper यहाँ पर लॉन्च कर दिया है। मैंने अभी थोड़ी देर पहले स्टैंडर्ड का क्वेश्चन पेपर पूरा कंप्लीट सोल्यूशन बना के मैंने आपको डाला हुआ है। अगर आप स्टैंडर्ड से हो तो आप देख सकते हो। तो अभी हम लोग लेने वाले बेसिक का पेपर। मैंने पूरा दोनों पेपर देख लिए, चाहे बेसिक का हो चाहे स्टैंडर्ड का, दोनों में कोई ज़्यादा फर्क नहीं है। इसलिए चाहे बेसिक से हो तब भी स्टैंडर्ड बेसिक दोनों करो, चाहे स्टैंडर्ड से हो तब भी आपको दोनों ही करने हैं, दोनों का फायदा अपने यहाँ पर उठाना है। ओके, तो यहाँ पर कैसे कैसे क्वेश्चन आए, कितने सेक्शन करेंगे, क्या क्या रहने वाला, सारा जाने आज की वीडियो में। कंप्लीट सोल्यूशन रहने वाला है। बस आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप सभी वीडियोस को देखने के बाद अपने सारे फ्रेंड्स में इसे जरूर शेयर कर दिया करो, क्योंकि आपको पता है यूट्यूब हमारी वीडियो रिकमेंड नहीं कर रहा है। तो ऐसे में हम सभी को मिलके शेयर करना पड़ेगा ताकि जो है ये सब तक पहुंचे GYAANI KEEDA channel. ये जो क्वालिटी कंटेंट हम लोग देने की कोशिश कर रहे हैं वो इंडिया के मैक्सिमम से मैक्सिमम बच्चों तक जो है, बच्चों तक बच्चों तक जो है पहुंचे, ठीक है। तो आप सभी इसमें हम सभी की हेल्प कर सकते हैं। तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारी इंपॉर्टेंट वीडियोस आप लोग के लिए आने वाली है। तो आइए बिना आपको कीमती समय बर्बाद के सीधा चलते हैं वीडियो की तरफ। तो ये रहा हमारे पास जनरल इंस्ट्रक्शन। फटाफट से जनरल इंस्ट्रक्शन देख लेते हैं क्या क्या है, उसके बाद क्वेश्चन में चलते हैं। हमारे पास आपको पता मैक्सिमम 40 मार्क्स हमारे पास का रहने वाला है और 2 घंटे के अंदर आपको एग्जाम निपटाना है। 2 घंटे बहुत ज़्यादा नहीं होते। पिछला पेपर टर्म फर्स्ट 1.5 घंटे का, ये अभी आपका 2 घंटे का, 40 मार्क्स दोनों सेम था। अभी हमारे पास क्या कह रहा है जनरल इंस्ट्रक्शन है, पहला the question paper consist of 14 question divide into 3 section. तो टोटल 14 क्वेश्चन होंगे, इसको 3 सेक्शन में बांटा गया, सेक्शन ए, सेक्शन बी और section C. Section A comprise of 6 question of 2 marks. अच्छा, सेक्शन ए में 6 क्वेश्चन होंगे 2 मार्क्स के। Internal choice has been provided in 2 question, और इंटरनल चॉइस दिया गया 2 क्वेश्चन है, मतलब या तो ये कर लो या ये कर लो, या तो ये कर लो या ये कर लो। सेक्शन बी में हमारे पास 4 क्वेश्चन आएंगे 3 मार्क्स के, ठीक है। Internal choice has been provided in 1 question, तो इंटरनल चॉइस एक क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है। सेक्शन सी में 4 क्वेश्चन रहेंगे जो कि आपके 4 मार्क्स के हैं। And internal choice has been provided in 1 question, it contains 2 case study based problem भी आपको यहां पर देखने को मिलेगा। तो आइए सेक्शन ए के क्वेश्चन 1 में चलते हैं। ये रहा आप सभी के स्क्रीन के ऊपर। Find the roots of the quadratic equation. इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन क्या निकालें, हमें रूट्स निकालने हैं। अब रूट्स निकालने के हमारे पास दो तरीके होते हैं, एक मिडिल टर्म स्प्लिट मेथड, इसको फैक्टराइजेशन मेथड भी बोलते हैं, या फिर क्वाड्रेटिक फॉर्मूला। आपकी मर्जी, दोनों में से कोई सा भी कर सकते हो। मैं मैं करता हूँ एक बार क्वाड्रेटिक फॉर्मूला से, नहीं नहीं स्प्लिटिंग से कर लेता हूँ, आप ट्राई करना दूसरे से। तो माइनस का 18 निकल के आएगा मल्टीप्लाई करने पर, वैसे आना चाहिए आपका माइनस का 7, ठीक है। कैसे करेंगे, माइनस का 9 मल्टीप्लाई बाय 2, माइनस का 9 प्लस में 2, ठीक है, क्लियर यहाँ तक, ओके। तो क्या हो गया, थ्री एक्स का स्क्वायर माइनस पे नाइन एक्स प्लस में टू एक्स माइनस में सिक्स इक्वल टू जीरो निकल के आएगा, ठीक है। थ्री एक्स कॉमन कर लेंगे तो आएगा आपका एक्स माइनस में थ्री और प्लस में टू कॉमन कर लेंगे तो एक्स माइनस थ्री निकल के आएगा, बराबर में शून्य हो जाएगा। ये सेम सेम हो गया, तो सेम साल को साइड में कर देंगे तो आ गया थ्री एक्स प्लस में टू बराबर में जीरो निकल के आ गया।
एक बार इसके बराबर में जीरो कर देंगे और एक बार इसके बराबर में भी जीरो कर देंगे। यहाँ से एक्स आपका थ्री निकल के आ गया और यहाँ से जो है आपका x कितना आएगा, x आ जाएगा माइनस का टू अपॉन में थ्री आपका x निकल के आ जाएगा। बोलो बात समझ में आई या नहीं? बहुत ही आसान क्वेश्चन, इसी को आप क्वाड्रेटिक फॉर्मूला से भी कर सकते हो, आराम से कर लेना। नेक्स्ट टू ईयर आपके स्क्रीन के ऊपर इसी का और पार्ट सेक्शन में दो क्वेश्चन में चॉइस है, तो ये पहला क्वेश्चन हो गया। Find the value of k for which quadratic equation this has real and equal root. अगर इसका रियल रूट्स है और इक्वल रूट्स है तो इसमें के की क्या वैल्यू होगी। अच्छा एक बात बताओ, अगर मैं कंपेयर करूं ए एक्स स्क्वायर प्लस में बी एक्स प्लस में सी से, तो बच्चा बच्चा जानता है ए आपका थ्री निकल के आएगा, बी आपका के निकल के आएगा और सी भी आपका थ्री निकल के आएगा। क्लियर है? इक्वल रूट्स का मतलब होता है नेचर इक्वल है, मतलब डी की वैल्यू जीरो होगी। What is D? D is known as discriminant which is equal to b square minus four a c, ये आपका जीरो होता है, मतलब के का square minus four into a three into c आपका थ्री है, इक्वल टू शून्य निकल के आपका आ जाएगा। सिंपल है। तो के स्क्वायर माइनस तीन तीन नौ छत्तीस इक्वल टू जीरो, तो k square equal to thirty six निकल के आएगा। के कितना आ गया आपका प्लस माइनस सिक्स निकल के आ गया, तो के की वैल्यू प्लस सिक्स भी है और माइनस सिक्स भी निकल के आएगी। साथ साथ में हम लोग आंसर भी चेक कर चलेंगे ताकि कोई दिक्कत निकल के ना आए। यस बिल्कुल सही जवाब, पिछले का माइनस टू वन, ठीक है, ओके सही है। नाउ चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन टू, ये आपके स्क्रीन के ऊपर। Three cube each of volume इतना are joined end to end to form a cuboid. ये आपके एनसीईआरटी के जैसा ही है, उसमें दो क्यूब जुड़ते हैं, इसमें तीन जुड़ रहे हैं। Find the total surface area of cuboid so form. आपको बता दो डायग्राम कैसा है। मान लो हमारे पास क्या एक छोटा डायग्राम बनाता है इस तरीके का, है ना, तो जल्दी जल्दी ये आपका एक क्यूब था, ठीक है, एक और क्यूब है आपके पास इस तरीके से, ठीक है। ये ठंड बहुत ज़्यादा हो रही है, हाथ मेरा काम कर नहीं रहा सही से, ठीक है, ये डायग्राम ऐसे बन रहा है, आप समझना, ठीक है। और ये तीसरा क्यूब हमारे पास कुछ इस तरह से, तो ये तीन क्यूब हमारे पास क्या है, इसको ना साइड बाय साइड जोड़ दिया है, क्या बनेगा, क्या बनेगा तो एक क्यूबॉइड बन रहा है। क्या बन रहा है, क्यूबॉइड। ये कुछ मान लो इस तरह, ठीक है, ठीक है, इस तरह जो हमारे पास क्या बन रहा है, क्यूबॉइड बनेगा। मैं आपको बता रहा हूँ, ये हो गया और ये हो गया, ठीक है, तो ऐसे और ऐसे मान लो कुछ इस तरीके का जो हमारे पास क्या बनेगा, क्यूबॉइड, ठीक है। तीनों को हमने साइड साइड जोड़ दिया। अब कह रहा है इसका वॉल्यूम कितना है, इसका वॉल्यूम दे रखा है आपको 64 सेंटीमीटर क्यूब, सेम इसका ही वॉल्यूम, सेम इसका वॉल्यूम। इसका हमें टोटल सरफेस एरिया निकालना है। अब इसका टोटल सरफेस एरिया निकालने के लिए हमें क्या चाहिए, इसकी लेंथ चाहिए इस क्यूबॉइड की, इसकी ब्रेथ चाहिए और इसकी हाइट निकल के आ गई। अब एल बी एस तब पता चलेगा जब हमें इसके साइड पता हो तो वो निकालते हैं। वॉल्यूम का मतलब होता है ए का क्यूब इक्वल टू 64 निकल के आ गया, तो ए इक्वल टू कितना आ गया, क्यूब रूट ऑफ 64, और 64 को लिख सकते हैं चार चौक सोलह, सोलह चौक चौंसठ, तो ए आपका 4 निकल के आ गया। मतलब ये आपका 4, ये आपका 4, ये आपका 4 जुड़ गया, तो एल कितना आ गया, तो एल आ गया आपका 4 4 4, कितना 12 सेंटीमीटर लेंथ निकल के आ गया। ब्रेथ में कोई बदलाव नहीं, ब्रेस्ट सेम फोर निकल के आएगा और हाइट में भी कोई बदलाव नहीं, हाइट भी आपका फोर निकल के आएगा, फोर सेंटीमीटर आपका हाइट निकल के आने वाला है। चलिए तो टोटल सरफेस एरिया क्या होता है? Total surface area of cuboid वो हमारे पास निकल के आता है। फॉर्मूला याद होना चाहिए, टू एल बी प्लस में बी एच प्लस में एच एल, यही होता है, सबको पता है, बच्चा बच्चा जानता है। तो एल कितना अपने पास बोलो, बारह इंटू ये कितना चार हो गया, प्लस में चार इंटू चार प्लस में चार इंटू बारह मल्टीप्लाई ऐसे, तो टू बारह चौक में अड़तालीस, चार चौक में सोलह, बारह चौक अड़तालीस निकल के आपका आ जाएगा, सिंपल है। तो टू फोर्टी एट फोर्टी एट कितना हो गया आपका, नाइन्टी सिक्स हो गया, नाइन्टी सिक्स प्लस में सोलह करना में तो कितना आ गया अपने पास, टू मल्टीप्लाई बाय छः छः बारह नौ दस ग्यारह, तो कितना आ गया टू टू फोर सेंटीमीटर का स्क्वायर आपका जो है टोटल सरफेस एरिया निकल के आ गया। Let me check the answer, two two four centimetre square बिल्कुल सही जवाब है। आपको समझ में आ गया। तो तीन क्यूब होगा, देख सकते हैं, बस लंबाई में फर्क पड़ता है। जब कभी भी दो क्यूब जुड़े, तीन जुड़े, दस जुड़े, कितने भी जुड़ जाए, लंबाई में फर्क आता है, ब्रेथ में कोई फर्क नहीं आता, हाइट में कोई भी फर्क निकल के नहीं आता। बढ़ते अपने अगले क्वेश्चन थ्री ये आपके स्क्रीन के ऊपर। An inter-house cricket match was organized by a school. Distribution of run made by student is given below. Find the median. Median हमें निकालना है। मीडियन निकालने के लिए आपका ये फ्रीक्वेंसी है, पहले आपको सीएफ निकालना पड़ता है। जल्दी से सीएफ निकालते हैं, फिर फॉर्मूला लिखूंगा, आंसर आ जाएगा। चार तो पहले चार सेम सेम, छः चार दस होता है, दस और पाँच पंद्रह होता है, पंद्रह और तीन अठारह होता है, अठारह और चार हमारे पास बाईस निकल के आता है। ठीक है, अब हमारे पास जो मीडियन का फॉर्मूला वो क्या होता है, मीडियन होता है हमारे पास एल प्लस में एन अपॉन पे टू माइनस में सी एफ अपॉन पे एफ मल्टीप्लाई बाय एच, ये आपका जो है मीडियन का फॉर्मूला होता है। अब ये वैल्यूज क्या क्या है, इनको ढूंढ लो, आंसर आ जाएगा। सबसे पहले आपने एन निकालना होता है। एन या तो आप एफ का टोटल कर लो या सी एफ का आखिरी नंबर आपका एन कहलाता है। एन आपका बाईस निकल के आ गया, तो एन अपॉन टू कितना आ गया आपका, ग्यारह निकल के आ गया। अब आपको देखना ग्यारह से जस्ट बड़ा नंबर सी एफ में वही पूरी क्लास आपका मीडियन क्लास कहलाएगी। तो ग्यारह से बड़ा आपका पंद्रह होता है, तो ये आपका मीडियन क्लास है, ये आपकी फ्रिक्वेंसी है। तो एफ की वैल्यू आपकी टू निकल के आ गई। मीडियन क्लास में लोअर लिमिट फोर्टी निकल के आ गया, तो वो एल की वैल्यू होती है। ठीक है, और सी एफ क्या होता है, जो मीडियन क्लास होता है उसके ऊपर वाला जो सी एफ होता है वो एक्चुअल सी एफ की वैल्यू होती है। तो सी एफ आपका टेन निकल के आ जाएगा, मेरे ख्याल से सही है, है ना। अब हमारे पास और कुछ रह गया, हाँ एच, एच क्या होता है, कितने क्लास आई है, बीस का, तो सारी वैल्यू पता चल गई है। अब सिर्फ वैल्यू में आप पुट करनी है। चलो तो मीडियन की बात करते हैं। एल, एल कितना अपने पास बोलो फोर्टी है, प्लस में एन अपॉन टू आपका ग्यारह है, माइनस सी एफ कितना आपका दस है, अपॉन एफ कितना है, एफ बोलो एफ आपका टू है, मल्टीप्लाई में एच कितना है ट्वेंटी है, तो फोर्टी प्लस में वन अपॉन पे टू मल्टीप्लाई ट्वेंटी काटेंगे दस निकल के आएगा। तो आपका जो मीडियन है वो दस प्लस में चालीस कितना पचास निकल के आएगा। तो fifty is the median. Let me check the answer, fifty is the median, is this correct?
फोर्टी सही है ना, फाइव फोर जा, अच्छा अच्छा अच्छा, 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 नीचे क्या है, नीचे क्या है, एफ है, एफ कितना है, एफ एफ सॉरी फ्रीक्वेंसी फाइव है, सॉरी फ्रीक्वेंसी आपकी फाइव है, मैंने यहाँ पर टू लिख दिया, टू लिख दिया, फ्रीक्वेंसी आपकी फाइव है, ठीक है। तो ये गड़बड़ हो जाती है, इसलिए आंसर ना साथ में चेक कर रहा हूँ ताकि बाद में फिर एडिटिंग में दिक्कत आ जाती है। तो फ्रीक्वेंसी आपका फाइव है, यहाँ पर फाइव रहेगा, यहाँ पर फाइव रहेगा, ट्वेंटी फाइव फोर जो ट्वेंटी होता है, फोर्टी फोर निकल के आएगा, तो forty four is the right median. Next चलते हैं फोर ईयर आपके स्क्रीन के ऊपर। Find the common difference of the AP, इस एपी का कॉमन डिफरेंस निकालो। तो कॉमन डिफरेंस कितना आएगा, तो भाई आपका कॉमन डिफरेंस जो है कितना है, कॉमन डिफरेंस आ जाएगा, वो आ जाएगा नाइन माइनस में फोर, जो कि आपका कितना आएगा, फाइव निकल के आ गया, तो आपका कॉमन डिफरेंस हो गया। If the first term change to sixty, अगर फर्स्ट टर्म जो है आपने सिक्स कर दिया, नॉट सिक्सटी सिक्स कर दिया, and the common difference remain same, और डी आपका सेम है फाइव ही है, तो नया एपी लिखो। आपको पता है एपी क्या होता है, एपी हमारे पास होता है ए कॉमा ए प्लस में डी कॉमा ए प्लस में टू डी। ये आपकी एपी इस तरह की होती है, ए आपका सिक्स है, ए प्लस डी छः प्लस पाँच ग्यारह निकल के आएगा, प्लस में ए प्लस टू डी आपका सोलह निकल के आएगा, डॉट डॉट डॉट। ये चल गई आपकी एपी की नई कहानी। बोलो बात समझ में आई? बिल्कुल समझ में आई होगी। आंसर चेक कर चलेंगे, बहुत ईजी पेपर है। फोर्थ का हमारे पास जो एपी बनेगा छः ग्यारह सोलह, बिल्कुल सही जवाब है। अपना बढ़ते हैं नेक्स्ट फाइव फिर आपके स्क्रीन के ऊपर। अगर आप भी साथ साथ में इंजॉय कर रहे हो, देखो मैं तो जब भी करा था पूरी एनर्जी के साथ बिना टाइम वेस्ट के फटाफट से पट पट क्वेश्चन होने चाहिए, टाइम वेस्ट नहीं, आराम से बैठ के मैं कर रहा हूँ। चलो बच्चों, ये बच्चों वो बच्चों सब्सक्राइब कर लो बच्चों, ये बीच में अच्छा लगता है, शुरू में बोल दिया, अब बीच में क्या पूरा कंटेंट दर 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 सारा कंटेंट आपके सामने होना चाहिए। अगर फास्ट लग रहा थोड़ा स्लो करके देख लेना, वरना एनर्जी हमें खत्म नहीं करनी। दो घंटे के अंदर पेपर करना है यार, अगर मैं भी दो घंटे से ऊपर लगा दूं क्या फायदा, इसलिए मैं कोशिश कर रहा हूं आपके चालीस से पचास मिनट के अंदर सॉल्व कराई करके दिखा दूं, तो आपके, आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस बिल्ड हो जाए। अगर सर समझाने के बाद कर सकते हैं पचास मिनट में, हमें खुद से करना तो क्या हम एक घंटे के अंदर नहीं कर सकते? बिल्कुल कर सकते हैं। अगर एक घंटे के अंदर पेपर होने लग गया, एक घंटा बैठ के आराम से गाना गाना, ले हाथों में हाथ चल तू, ठीक है। चलिए five question. The mode of the frequency distribution is thirty eight, then what is the value of X. अच्छा, मोड अगर थर्टी एट है आपका, अगर मोड जो है वो थर्टी एट है तो एक्स की क्या वैल्यू होगी? मोड का फॉर्मूला जानते हो आप लोग? मोड क्या होता है? मोड होता है एल प्लस में एफ वन माइनस में एफ जीरो अपॉन पे टू एफ वन माइनस में एफ जीरो माइनस में F two multiply by H. ये होता है आपका मोड का फॉर्मूला। अब मोड में सारी बातें निकालना जरूरी है। अच्छा, अगर आपका थर्टी एट मोड आया तो मॉडल क्लास क्या बनेगा? आपका मॉडल क्लास क्या हुआ? आपका मॉडल क्लास हुआ थर्टी से फोर्टी। बात समझ आई? तो यहाँ पर लिख लो, जो मॉडल क्लास है क्या आ गया, मॉडल क्लास कितना आ गया आपका थर्टी से फोर्टी निकल के आ गया। तो हमारा एफ वन क्या होता है, मॉडल क्लास वाली फ्रीक्वेंसी को एफ वन बोलते हैं। एफ वन आपका सिक्सटीन आ गया, इससे ऊपर आपका एफ जीरो होता है, एफ जीरो आपका बारह निकल के आ गया, एफ वन के नीचे एफ टू होता है आपका एक्स निकल के आ गया जो कि निकालना है। और एल लोअर लिमिट कितना है मॉडल क्लास का थर्टी निकल के आ गया, क्लास साइज कितना टेन का, सारी वैल्यू मैंने यहाँ पर लिख दिया, फटाफट से वैल्यू पुट करने आंसर आ गया। चलिए मोड हमारा थर्टी एट दे रखा है, बराबर में एल कितना है, एल बोलो थर्टी, और फिर प्लस में F one, F one sixteen है, माइनस में एफ जीरो हमारे पास बारह है, अपॉन पे टू एफ वन, तो सोलह दूनी बत्तीस हो गया, माइनस में एफ जीरो बारह हो गया, एफ टू एक्स निकल के आ गया, मल्टीप्लाई बाय एच कितना आपका, एच दस दे रखा है, दस लिखेंगे यहाँ पर इस तरीके से। तो थर्टी एट में से इधर गया माइनस थर्टी आपका एट आएगा, एट बराबर में सोलह में से बारह गया, सोलह में से बारह गया तो आपका चार आएगा, राइट। तो फोर ये फोर्टी हो गया अपॉन पे थर्टी टू में से बारह गया आपका ट्वेंटी आएगा ना, ट्वेंटी माइनस में एक्स निकल के आ गया, आठ पंचे चालीस होता है, क्रॉस करेंगे तो आ गया ट्वेंटी माइनस में एक्स बराबर में फाइव हो गया, ठीक है, और ये वहाँ जाएगा तो ट्वेंटी माइनस में फाइव इक्वल टू एक्स, और आपका एक्स जो है वो फिफ्टीन निकल के आ जाएगा। बहुत ही आसान क्वेश्चन, बहुत फास्ट कर सकते हैं। तो let me check the answer, yes x is equal to fifteen सही निकल के आया है। आप बताओ यार क्या ये टफ लग रहा है क्या? ये बिल्कुल बेसिक एनसीईआरटी से आया क्वेश्चन है, इसलिए सिर्फ आपको एनसीईआरटी करने बार बार कह रहा हूँ, एनसीईआरटी के बाहर कुछ मत करना, पहले फालतू किताबें मत लेना उठा के, फंसोगे बाद में, धूल जमती है सबको पता है यार। आप कोई भी सैंपल लेके आओ क्या पूरी खत्म कर पाए आज तक? अरे एनसीईआरटी नहीं होती, उसको छोड़ के Sample Paper करने लग जाते हैं। Sample Paper तो कुछ क्वेश्चन आता नहीं है, क्यों? उनको मोटी से मोटी बुक दिखानी, एक्स्ट्रा क्वेश्चन होने चाहिए, तो फालतू क्वेश्चन डाल देते हैं, समझ रहे हो? तो सीबीएसई जिस लेवल का क्वेश्चन बनाना चाहते हो उसी लेवल का पढ़ो ना। अगर आपको कॉम्पिटिटिव एग्जाम देना है it's okay, फिर पढ़ सकते हो, लेकिन केवल सीबीएसई पे अगर आपका फोकस है तो फिर extra competitive exams question, high level question करने का क्या फायदा बताओ? तो ऐसे Sample Paper वगैरह आर डी शर्मा की नीड नहीं है। बेसिक एनसीईआरटी करो, एनसीईआरटी एग्जाम्पल करो, लास्ट टेन ईयर करो और Sample Paper करो, चले जाओ, फुल में से फुल निकल के आएंगे, मैं गारंटी दे सकता हूँ इस बात की, अगर आप करोगे तो। नेक्स्ट सिक्स ईयर आपके स्क्रीन के ऊपर if x Y, देखो ये एनसीईआरटी का आपका, ये भी एनसीईआरटी क्वेश्चन आया हुआ है Sample Paper में। X Y and M N are tangent drawn at the end of diameter D of circle, prove that X Y parallel M N के हमें प्रूव करना है। अच्छा एक बात बताओ, ये आपका क्या रेडियस है? रेडियस और टेंजेंट है, डी पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट है, तो रेडियस टेंजेंट के ऊपर क्या होता है? परपेंडिकुलर होता है। It means हमें पता है कि radius O D is perpendicular on X Y, ठीक है, तो हम बोल सकते हैं कि angle O D Y is equal to ninety degree निकल के आ जाएगा। बोलो एंगल ओ डी वाई, अगर angle O D Y ninety eight में ये भी बोल सकते हैं ई डी वाई, तो एंगल ई डी वाई भी हमारे पास क्या बोल सकते हैं नाइन्टी डिग्री। पहला क्वेश्चन निकल के आ गया, बात समझ, ठीक है। सेम हमारे पास ये भी रेडियस है, तो हम बोल सकते हैं कि O is perpendicular on M N, क्यों भाई? क्योंकि हमें पता है कि रेडियस is perpendicular होता है हमेशा टेंजेंट के ऊपर, रेडियस परपेंडिकुलर टेंजेंट के ऊपर। अगर ये तो एंगल ओ ई एम आपका नब्बे डिग्री आएगा, बोलो ये वाला एंगल नब्बे डिग्री आएगा, ठीक है। अच्छा ये नब्बे तो इसका मतलब डी ई एम भी नब्बे कह सकते हैं, एंगल डी ई एम जो है आपका नब्बे डिग्री आ गया, इक्वेशन टू निकल के आ गया। अच्छा एक बात बताओ, अगर ये फर्स्ट और सेकंड को कंपेयर करें हम, फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकंड से हम कंपेयर करके निकालें, क्या निकलेगा कि ई डी वाई किसके बराबर, डी ई एम के, तो हम लिख सकते हैं angle E D Y is equal to angle D E M, ये दोनों आपका बराबर निकल के आएगा, बराबर नाइन डिग्री। अच्छा क्या है, आप लोगों ने क्लास नाइन में पढ़ा होगा कि जब हमारे पास दो लाइन पैरेलल होते हैं तो उनके ऑल्टरनेट एंगल बराबर होते हैं, पढ़ा है ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल। तो ये क्या है, ये ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल तो है, देखो ना, ये देखो ये लाइन है, ये लाइन है, इसका ऑल्टरनेट एंगल क्या है, बराबर है। अगर ऑल्टरनेट एंगल बराबर है इसका मतलब बोल सकते हैं कि yes then sides are parallel, X Y is parallel to M N. अगर साइड्स पैरेलल है तो ऑल्टरनेट एंगल बराबर होते हैं, और अगर ऑल्टरनेट एंगल बराबर है तो साइड्स पैरेलल होते हैं, वाइसा वर्सा बोलते हैं इसे, reverse of alternate interior angle theorem. बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, सेक्शन ए मेरे ख्याल से खत्म हो गया। सेक्शन बी का पहला क्वेश्चन, इसका और पार्ट भी है, उसके बाद सेक्शन बी आएगा। और पार्ट क्या बोल रहे हैं, in the given figure a circle is inscribed in a quadrilateral ABCD, इतना इतना इतना, एडी कितना होगा, आपको एडी की वैल्यू निकालनी है। देखो।
एडी कैसे निकालेंगे? आपको पता है, इसको ना मान लो कुछ ना कुछ, पी ये मान लिया मैंने, क्यू मान लिया, इससे मान लिया आर, ये मान लिया एस, ये भी आपका एनसीईआरटी का लिख लो, एनसीईआरटी करना पहले एनसीईआरटी है, ठीक है। अच्छा अगर ये एक्सटर्नल पॉइंट है तो मैं बोल सकता हूं क्या कि एपी बराबर में एएस आएगा, क्यों? टेंजेंट की लंबाई बराबर होती है एक्सटर्नल पॉइंट से, पहला इक्वेशन थ्योरम लिख देना यहाँ पर, ठीक है। दूसरा मैं बोल सकता, सेम अगर इस पॉइंट को ले लूँ, मैं बोल सकता हूँ बीपी बराबर में बी क्यू, क्यों? सेम वही चीज़ आगे सेकंड इक्वेशन मान लिया। अच्छा ये पॉइंट ले लिया तो सी आर सी क्यू के बराबर, सी आर बराबर में सी क्यू, ये आपका हो गया थर्ड इक्वेशन। सेम ऐसे हमारे पास डी पॉइंट ले लिया मैंने तो D R equal to D S, तो D R equal to D S निकल के आएगा, ये हो गया फोर्थ इक्वेशन। सबको ऐड कर दो, क्या आएगा? ए पी प्लस में बी पी प्लस में सी आर प्लस में D R equal to A S plus में बी क्यू और प्लस में सी क्यू और प्लस में डी एस निकल के आएगा। अच्छा A P plus B P क्या बना? A P plus B P A B बन रहा है, देखो तो ये बन गया ए बी। सेम ऐसी C R plus D R, C R और डी आर बन गया सी डी, बराबर में ए एस और डी एस को साथ में लेता हूँ, ए एस डी एस तो ए डी बन जाएगा, ए डी और एस सी प्लस बन जाएगा आपका बी सी। तो ये किसी भी, किसी भी क्वाड्रिलेटरल के अंदर अगर सर्कल आता है तो ये आपने याद रखना, ये रिलेशन होता है आपके एनसीईआरटी में प्रूफ आया होता है, इसी का इस्तेमाल करना है। ए बी दे रखा है सिक्स सेंटीमीटर, सी डी कितना है चार है, बराबर में ए डी नहीं पता, और प्लस में बी सी कितना है सेवन दे रखा है, छः चार दस minus seven equal to A D आएगा, और ए डी जो है आपका वो थ्री सेंटीमीटर निकल के आएगा। किसी भी क्वेश्चन, बड़े से बड़े क्वेश्चन को हम कर देंगे बिल्कुल आसान अगर आप ले रहे हो GYAANI KEEDA का ज्ञान। अब बढ़ते हैं अपने सेक्शन बी के पहला क्वेश्चन ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर, ध्यान सुनना। N A P five eight eleven has forty terms, चालीस टर्म दे रखे हैं, फाइंड द लास्ट टर्म निकालना। ओके ओके ओके, अच्छा बताओ ए कितना हमारे पास फाइव है, डी कितना अपने पास थ्री निकल के आ गया, आठ में से पाँच गया तीन आ जाएगा, चालीस टर्म कुल है, मतलब एन आपका चालीस है। कह रहा है लास्ट टर्म निकालो, लास्ट टर्म को ए एन भी बोलते हैं, क्या फॉर्मूला सिंपल है, क्या आएगा ए एन इक्वल टू हो गया ए प्लस पे N minus one multiply D निकल के आ गया। अच्छा तो कितना आएगा, ए हो गया फाइव प्लस में एन नहीं पता निकालना है, डी कितना हो गया आपका, डी आपका थ्री है, ए एन चालीस है, चालीस माइनस पाँच equal to N minus one multiply three आएगा, बोलो सही है, तो सही है ना सबको, ठीक है, फोर्टी टर्म दे रखे हैं, ठीक है, लास्ट टर्म निकाल रहे हैं, तो ए फाइव है डी थ्री है, पक्का चेक करो सब ठीक चल रहा है, मुझे गड़बड़ लग रही है, ठीक है, तो थर्टी फाइव गड़बड़ है यार, ए एन हमें निक-, अच्छा अरे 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 रुको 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 रुको, मैं गड़बड़ तो कहूँ क्या गड़बड़ चल रही है, ए एन तो निकालना था, मैं क्या ए एन के लिए पुट कर रहा हूँ तो एन दे रखा है, ए एन आपका निकालना है, ए पाँच जल्द करना है पर जल्दबाजी नहीं करना, मेरी तरह गलत हो जाएगा फिर। N forty minus one D कितना हो गया थ्री निकल के आ गया, तो ए एन कितना आ गया फाइव प्लस में थर्टी नाइन इंटू पर थ्री आ गया, तो ए एन आपका आ जाएगा फाइव प्लस में नौ तीन सत्ताईस, तीन तीन नौ दस ग्यारह, तो ए एन आपका कितना आ गया एक सौ बाईस निकल के आ जाएगा। Let me check the answer, A N एक सौ बाईस कहाँ हो तुम, ठीक है, ए एन जो हमारे पास एक सौ बाईस निकल के आ जाएगा, ठीक है।
ओके, अब हमारे पास क्या बोला गया है कि also find the sum of last ten term. कह रहा आखिरी के दस टर्म का सम निकालिए। ध्यान सुनना, आखिरी के दस टर्म का सम निकालना में कितना निकल के आएगा, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है हमारे पास। अब देखो इसको करने के दो तरीके हैं। एक तरीका हमारे पास ये कि एपी को उल्टा कर दो। क्या बोला मैंने, एपी को उल्टा कर दो। देखो कैसे, मान लो हमारे पास क्या चालीस टर्म है, आखिरी टर्म एक सौ बाईस निकल के आया है, कितने का डिफरेंस है, कितना डिफरेंस है, तीन का डिफरेंस है। अच्छा एक सौ बाईस से पहले क्या आया होगा एक सौ उन्नीस, उससे पहले क्या होगा एक सौ सोलह, ऐसे करते करते आपका ग्यारह है, फिर आठ है, फिर आपका पाँच है, तीन तीन गैप है। इसको एपी को उल्टा कर दो, बारह कॉमा एक सौ बाईस कॉमा एक सौ उन्नीस कॉमा एक सौ सोलह कॉमा डॉट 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 ग्यारह कॉमा आठ कॉमा पाँच, ये मैंने एपी को उल्टा कर दिया। अब यहाँ से मुझे सम निकालना टेन टर्म का, मतलब एस टेन निकालना है। अब एस टेन क्या होगा, टेन अपॉन पे टू, ठीक है, टू ए प्लस में ten minus one into D, यही होगा भाई। अगर एस एन होगा तो एन एन, टेन होगा तो टेन टेन, ठीक है। तो एस टेन निकालना मेरे को, फाइव मल्टीप्लाई टू ए, ए की वैल्यू कितनी है, पाँच है, नहीं ए के लिए एक सौ बाईस है सॉरी, तो टू इंटू एक सौ बाईस हो गया, प्लस में नाइन इंटू डी कितना आ गया, डी आपका माइनस का थ्री, माइनस का थ्री निकल के आ गया, ठीक है। तो आ गया एस टेन इक्वल टू हो गया फाइव मल्टीप्लाई बाय दो दूनी चार, दो दूनी चार, दो एकम दो, माइनस नौ तीन सत्ताईस, ठीक है। तो एस टेन इक्वल टू हो जाएगा पाँच मल्टीप्लाई बाय आपका चार, चौदह में सात गया चार, सात ही आएगा, तीन में से गया एक, दो सौ सत्रह निकल के आएगा, सात पंचे पैंतीस, ठीक है, पाँच एकम पाँच तीन आठ, पाँच दूनी दस, one zero eight five. S ten कितना आ गया आपका, वन जीरो एट फाइव निकल के आ गया। Let me check the answer, exactly बिल्कुल सही जवाब दे रखा है। मेरे ख्याल से आपको बहुत अच्छे से क्वेश्चन समझ में आ गया। जरूर नहीं कि जैसा सोल्यूशन दे रखा हूँ वैसे करें, कंफ्यूजिंग लग रहा है आपको तो मत, मत करो उससे। हमने क्या करा, लास्ट से टेन टर्म का सम निकालना है, मैंने एपी को उल्टा कर दिया, लो खत्म है। अब मैं नॉर्मल तरीके से क्वेश्चन कर रहा हूँ, तो मुश्किल से मोशन क्वेश्चन लगने लगेगा आसान अगर आप ले रहे हो GYAANI KEEDA से ज्ञान, बस ध्यान रखना। नेक्स्ट एट ईयर आपके स्क्रीन के ऊपर, A tree is broken due to storm, storm in such a way that the top of tree touches the ground and makes an angle thirty degree with the ground. Length of the broken upper part is इतना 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 इतना। अब ये क्वेश्चन कहाँ से आया पता है? ये क्वेश्चन आपका है एनसीईआरटी, बोलो एनसीईआरटी बाबा की जय। टाइम कितना हो गया, बोलो एनसीईआरटी बाबा की जय। क्यों? और अब मैं आपको यहाँ पर एक ऐसा रजनीकांत ट्रिक बताने वाला हूँ ना, रजनीकांत ट्रिक से क्वेश्चन विद इन दो सेकंड, आप यकीन नहीं मानोगे इस क्वेश्चन को मैं दो सेकंड के अंदर आंसर ला सकता हूँ। अब भी पता चल जाएगा आपको, मैं नॉर्मल तरीके से कर लूँ पहले, फिर रजनीकांत ट्रिक बताऊंगा। और इसका डिटेल अगर चाहिए वीडियो तो मुझे कमेंट करना, इस वीडियो को शेयर करना। टारगेट करते हैं इस वीडियो को, अगर कहते दस हज़ार व्यूज अगर इसमें आ जाए तो जल्दी से रजनीकांत ट्रिक लाने की कोशिश की जाएगी। एक ट्री था, मान लो हमारे पास एक पेड़ था सुंदर सा, ये मान लो ये एक पेड़ था, और ज़्यादा हवा आने की वजह से क्या हुआ, ये बीच में टूट गया। मान लो ए बी पेड़ था, ठीक है, और ये सी पॉइंट टूट गया। टूटने का जो इसकी ऊपर की चीज़ थी वो कहाँ पर आ गई, ऊपर की चीज़ आपकी नीचे आ गई, मान लो यहाँ पर इस तरह से आ गया, ठीक है, ये हो गया। और इसने बोला एंगल कितना बना रहा है, थर्टी डिग्री एंगल बना रहा है, और length of the broken part of tree is eight metre, length of the broken upper part of the tree is इतना।
जो अपर पार्ट टूटा हुआ है वो आठ मीटर दे रखा है, थोड़ा थोड़ा सा लगा, ठीक है, ध्यान सुनना। A tree is broken due to storm in such a way that the top of the tree touches the ground, makes an angle thirty degree, okay. Length of the broken upper part of tree, find the height of the tree before it was broken. Total height निकालें। अच्छा ये आठ था तो ये भी आपका आठ मीटर निकल के आएगा। ट्री की हाइट बड़े आराम से निकल जाएगी अगर मेरे को क्या पता चल जाए बी सी, तो मान लो ये हमने एक्स मान लिया, तो इसका मतलब हाइट ऑफ ट्री क्या होगा, हाइट ऑफ ट्री जो है हमारे पास वो आएगा आपका एक्स प्लस में एट, मतलब आपको केवल एक्स निकालना है, फिर आपको एक्स निकल गया तो एट से ऐड कर देना, ठीक है। क्या निकल के आएगा आपका, तो हम बोलेंगे इन ट्राइंगल, इसको नाम दे दो पी नाम दिया, इन ट्राइंगल बी सी पी, हम बोलते हैं बी सी अपॉन पे बी पी इक्वल कितना आ गया अपने पास, नहीं नहीं इसकी नीड नहीं है, है ना, हमें एक जो पता है एक जो निकालना है, तो बी सी हमें निकालना है और सी पी हम लोग को पता है, क्या बन गया पी अपॉन पे H, perpendicular upon hypotenuse, sine होता है, थर्टी निकल के आ गया। बी सी कितना अपने पास एक्स, सी पी कितना है आठ, साइन थर्टी कितना वन अपॉन पे टू, क्रॉस करेंगे एक्स कितना आ गया आठ बटे पर दो और एक्स कितना आ गया आपका, एक्स आपका आ जाएगा चार निकल के। बोलो बात समझ में आई नहीं आई, एक्स आ गया चार मीटर निकल के, ठीक है। हाइट क्या हो गई चार प्लस में आठ, आठ चार बारह मीटर निकल के आ गया। Let me check the answer, question number eight, yes height जो है आपकी कितनी बारह मीटर निक, बारह निकल के आ गई, ठीक है। देखो ध्यान से, ये तो अगर बुक का क्वेश्चन होता तो थोड़ा और अच्छा लगता आपको, ये तो और आसान था, ये बुक से भी आसान था, बुक से भी आसान था क्योंकि उसमें टोटल हाइट निकालनी होती थी, ये आठ देता था, याद है आपको कैसे करोगे। देखो मैंने कहा था थर्टी के सामने वन होता है, ठीक है, और वन फिर ये टू होता है और थ्री को जद नहीं होती, किस किस को याद है। अब एक फॉर्मूला है, वैल्यू है किसकी चाहिए किसकी, नोट कर लो बहुत इंपॉर्टेंट, ये रजनीकांत ट्रिक बताऊंगा तब बताऊंगा पूरा कंप्लीट। वैल्यू है किसकी, ठीक है, और चाहिए किसकी, चाहिए किसकी, बहुत बढ़िया फॉर्मूला। वैल्यू है किसकी चाहिए किसकी, वैल्यू ये आपकी वैल्यू है, वैल्यू किसकी है ये दो की है, और किसकी वैल्यू चाहिए एक्स की, जो कि वन की चाहिए। कितना गया डायरेक्ट फोर निकल के आ गया, तो आपका ये फोर निकल के आ गया, चार आठ बारह कर दो सिंपल सा। क्या है ये रजनीकांत ट्रिक, पूरे चैप्टर नाइन को आप विद इन मतलब कहते हैं ना बिना पेन उठाए भी बहुत फास्ट कर सकते हो। बताऊं आपको बहुत खतरनाक ट्रिक है, लेकिन मुझे ये क्रॉस चाहिए क्योंकि यार थोड़ा शेयर वेयर करेंगे तो थोड़ा मजा आएगा, ऐसा ना वीडियो बना के बैठूं और कुछ व्यूज ही नहीं आ रहे, बच्चों तक पहुंच ही नहीं पा रहा, इसलिए सब आपकी जिम्मेदारी, जो वीडियो को देख रहे हैं लिंक कॉपी करो, टेलीग्राम में धड़ाधड़ सेंड करना शुरू कर दो, धड़ाधड़ सेंड करो, ठीक है। अगर सारे मिलकर सेंड करेंगे, यूट्यूब वीडियो रिकॉर्ड में कर नहीं रहा, हम लोग शेयर करेंगे नहीं, तो GYAANI KEEDA फैमिली आई कैसे बढ़ेगी, हम सबको मिलकर करना पड़ेगा। यूट्यूब अगर नहीं दिखा रहा हमारी वीडियो कोई बात नहीं, हम जबरदस्ती शेयर करके दिखवाएंगे और यूट्यूब अपने आप फिर दिखाने लगेगा। नेक्स्ट नाइन ईयर आपके स्क्रीन के ऊपर ये इसका और पार्ट ध्यान सुनेंगे। Two poles of equal height are standing opposite each other, ये आपके एनसीईआरटी का बिल्कुल एनसीईआरटी क्वेश्चन है, रीड करते पता चल गया मेरे को। दो पोल है इक्वल हाइट, एक पोल ये रहा, मान लो हमारे पास ये रोड है, और एक पोल मान लो हमारे पास क्या है, एक पोल यहाँ पर इक्वल हाइट है, मतलब ये एच है तो ये भी एच है, मान लो ये ए हो गया, बी हो गया, ठीक है, और ये सी है और हमारे पास डी निकल के आ गया, दोनों राइट एंगल ट्रायंगल बना रहे हैं, ठीक है।
80 मीटर वाइड रोड में खड़े 80 metre wide road from a point between them, एक पॉइंट बीच में लिया मैंने और एक में एलिवेशन बन रहा है 60 का, एक में 30 का। एक में एंगल ऑफ एलिवेशन बन रहा है आपका कितना, 30 डिग्री का, और एक में क्या बन रहा है आपका, एक में बन रहा है आपका 60 डिग्री का। तो टेढ़ा मेढ़ा हो गया, काम चलाना, ठीक है। Find the distance of the point from two poles, इस पॉइंट का डिस्टेंस निकालना दोनों पोल से। मान लो पॉइंट पी है, ठीक है। अच्छा एक बात बताओ, इसको अगर मैंने एक्स मान लिया तो ये पूरा 80 है, तो ये हो गया 80 माइनस एक्स, मानते हो इस बात को? बिल्कुल मानते हैं। इन ट्रायंगल कौन सा, ए बी पी में काम करते हैं। पहले मैंने बोला ए बी अपॉन पे बी पी, आप बोलो सर टेन सिक्सटी आ गया रेशियो पी अपॉन बी वाला। ए बी कितना है, एच है, बी पी कितना है, एक्स है, टेन सिक्सटी कितना होता है, रूट थ्री, मतलब एच इक्वल टू आपका एक्स रूट थ्री निकल के आ गया, ठीक है, क्लियर है यहाँ तक। इन ट्रायंगल दूसरा ट्रायंगल क्या है, सी पी डी, क्या बोलेंगे हम, सी डी अपॉन पे पी डी इक्वल टू आपका कितना आ गया, टेन थर्टी निकल के आ गया, सही है। सी डी कितना है, एच है, पी डी कितना है, एटी माइनस में एक्स है, टेन थर्टी होता है वन अपॉन पे रूट थ्री, क्रॉस करेंगे तो H root three equal to हो गया एटी माइनस में एक्स, एच की वैल्यू एक्स रूट थ्री है, यहाँ पुट कर देंगे तो x root three multiply by root three equal to हो गया एटी माइनस में एक्स, तो थ्री एक्स प्लस में एक्स इक्वल टू एटी हो गया और फोर एक्स इक्वल टू एटी हो गया और आपका एक्स जो है वो ट्वेंटी निकल के आ गया, ट्वेंटी मीटर। इसका मतलब ये जो पॉइंट है इस वाले पोल से 20 मीटर की दूरी पर है और इस वाले पोल से कितना एटी माइनस ट्वेंटी सिक्सटी, तो ये आपका 60 निकल के आ गया, एक पॉइंट सिक्सटी मीटर दूर है और एक पॉइंट आपका 20 मीटर दूर निकल के आ गया। अगर हाइट बोलता निकालने के लिए तो हाइट आता ट्वेंटी रूट थ्री, ट्वेंटी निकल रहा है, ट्वेंटी रूट थ्री निकल के आएगा। मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया। नेक्स्ट चलते हैं, ये रहा आपके स्क्रीन के ऊपर क्वेश्चन 9, बहुत ही आसान सा question. P A and P B are the tangent drawn to a circle with centre O, ठीक है। पी एट सिक्स दे रखा, अगर आपका पी ए सिक्स है एंड ए पी भी साठ दे रखा, length of chord A B, आपको ए बी की लंबाई निकालनी है, कैसे निकालेंगे? अच्छा ठीक है, मैं आपको दो तरीके से करने के, लेकिन आसान तरीका बताऊँ, दूसरा तरीका नहीं बताऊंगा। आसान तरीका देखो ध्यान से, आपको बताइए इसके बराबर है length of tangent are equal in length, theorem पढ़ा था हम लोगों ने। जब किसी भी ट्रायंगल पे दो साइड बराबर होती है तो उसके आमने सामने का एंगल बराबर, ये एक्स तो ये भी एक्स निकल के आएगा आपका, बोलो बात समझ आई नहीं आई। तीनों एंगल को जोड़ने पर 60 आएगा, आएगा एंगल ए प्लस में एंगल बी प्लस में एंगल पी आपका 60 डिग्री निकल के आएगा, ठीक है। तो क्या हो गया, एक्स प्लस में एक्स प्लस में 60 इक्वल टू आपका 180 आएगा यार, 180, ठीक है। तो टू एक्स इक्वल टू एक सौ बीस, तो एक्स कितना आ गया आपका 60 निकल के आ गया, मतलब ये भी 60, ये भी 60, ये भी 60। अच्छा इक्विलेटरल ट्रायंगल है ये, तो ये भी 6 सेंटीमीटर, ये भी 6 सेंटीमीटर, तो length of chord A B is equal to 6 centimetre कर दिया, बहुत आसान। अब आइए आंसर करते हैं इसका, सही तो है ना कि मैं कुछ ज़्यादा फालतू दिमाग लगा लिया मैंने, कहाँ पर भाई, यस बिल्कुल सही जवाब है। अब चलते हैं नेक्स्ट 10 ईयर आपके स्क्रीन के ऊपर। The sum of the square of three positive numbers that are consecutive multiple of 5। अच्छा, 5 के लगातार मल्टीपल, तो 5 का मल्टीपल क्या होता है, 3 लगातार नंबर है, हमें नहीं पता, मान लो एक्स है, दूसरा कुछ और हो, कुछ और हो, पहला नंबर मान लिया मैंने फाइव एक्स, तो ये 5 का मल्टीपल है। अगला नंबर क्या होगा, 5 और जोड़ दो, फाइव एक्स प्लस फाइव। अगला नंबर क्या होगा, 5 और जोड़ दो, फाइव एक्स प्लस में टेन। ये आपके लगातार 3 5 के मल्टीपल होंगे, ठीक है। ओके, क्या बोला है, सम ऑफ द स्क्वायर, इनके स्क्वायर का सम, इसका स्क्वायर करेंगे प्लस में इसका स्क्वायर करेंगे और प्लस में इसका स्क्वायर करेंगे। ये कैसा क्वेश्चन, ठीक है। ये आपको कितना दे रखा है, सेवन ट्वेंटी फाइव दे रखा है, क्लियर है। तो ये हो गया twenty five x square plus में ए प्लस बी का होल स्क्वायर, तो ए का स्क्वायर प्लस में बी का स्क्वायर प्लस में टू ए बी, तो पच्चीस पचास एक्स निकल के आएगा, प्लस में ये करेंगे ए का स्क्वायर प्लस में बी का स्क्वायर सौ आएगा, प्लस में टू ए बी सौ सौ एक्स निकल के आएगा, इक्वल टू सात सौ पच्चीस आ गया, ठीक है। पच्चीस एक्स स्क्वायर पच्चीस एक्स स्क्वायर पच्चीस पिचहत्तर x square seventy five x square, ठीक है। तो हो गया सौ एक्स प्लस पचास एक्स हो गया डेढ़ सौ एक्स प्लस में वन फिफ्टी एक्स निकल के आ गया, पच्चीस और सौ हो गया एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस माइनस में सात सौ पच्चीस इक्वल टू जीरो निकल के आ गया, ठीक है। अब पिचहत्तर एक्स स्क्वायर प्लस में डेढ़ सौ एक्स और पच्चीस में पच्चीस का जीरो छः सौ प्लस में माइनस में छः सौ इक्वल टू जीरो निकल के आएगा। अब ये पिचहत्तर में जाता छः सौ, छः सौ पिचहत्तर में जाएगा, चेक करो जरा, पिचहत्तर आठ आठ में आठ पाँच चालीस आठ छप्पन, यस आठ बार में, तो पिचहत्तर कॉमन कर लो, तो एक्स स्क्वायर प्लस में टू एक्स माइनस में सिक्सटी नहीं एट इक्वल टू जीरो निकल के आ गया, ठीक है। तो हो गया एक्स स्क्वायर प्लस में टू एक्स माइनस में एट इक्वल टू जीरो, ये आपका बन गया क्वाड्रेटिक इक्वेशन। इसको सॉल्व करना आता नहीं आता, सबको आता है। यहाँ लिख लो एक्स स्क्वायर प्लस में टू एक्स माइनस में eight equal to zero, multiply करने पर ये आना चाहिए, वैसे आना चाहिए आपका टू, फोर मल्टीप्लाई माइनस का टू, फोर माइनस में टू, तो यहाँ पर कर रहे थे एक्स स्क्वायर प्लस में फोर एक्स माइनस में टू एक्स माइनस में एट इक्वल टू जीरो आ गया। एक्स कॉमन करेंगे, एक्स प्लस में फोर माइनस का टू कॉमन करेंगे, ये फोर कहाँ से आ गया भाई, एक्स, हाँ एक्स प्लस में फोर आ गया, इक्वल टू जीरो हो गया, ठीक है। तो एक्स प्लस फोर एक तरफ और एक्स माइनस टू एक तरफ इक्वल टू जीरो आ गया। तो यहाँ पर एक्स आ गया माइनस का फोर निकल के, यहाँ से एक्स आ गया टू निकल के। इनने बोला है sum of square of three positive number, positive number हैं, तो ये तो नेगेटिव हो गया, काट दो, ये आ गया एक्स टू निकल के आ गया। तो तीन नंबर क्या क्या होंगे यहाँ लिख दो फटाफट से। तो फाइव एक्स आपका फाइव इंटू दस निकल के आ गया, तो दस प्लस पाँच पंद्रह आ गया, और ये आपका कितना आ गया बीस निकल ना, दस पाँच पंद्रह, हाँ फाइव एक्स प्लस फाइव ये आ गया, दस पंद्रह और आपका ये बीस, ठीक है, क्लियर है। तो ये तीन नंबर दस पंद्रह और बीस जो है आपके आंसर निकल के आ गए। Let me check the answer, दस बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन इलेवन ये आपके स्क्रीन के ऊपर। ओके, ये कंस्ट्रक्शन का था, तो कंस्ट्रक्शन में ड्रॉ करने के लिए मेरे पे कोई सुविधा है नहीं, इसलिए मैंने यहाँ पर आंसर सोल्यूशन ले लिया है। मैं आपको समझा दूँ कैसे करना, आपको आ जाएगा, और मैंने इसके वीडियो पहले से बना के डाली हुई है चैप्टर इलेवन की, तो आप देख सकते हो। Construct two concentric circle of radius three centimetre seven centimetre. दो सर्कल ड्रॉ करने हैं, एक का रेडियस तीन सेंटीमीटर है और एक का सात, दोनों कंसेंट्रिक होने चाहिए, मतलब common radius, sorry common centre होता है, रेडियस अलग अलग होते हैं। तो यहाँ पे खींचा मैंने एक तीन सेंटीमीटर का और यहीं पर कंपास को रखे, अब मैंने क्या करा सेवन सेंटीमीटर का एक और सर्कल खींच दिया, दोनों का कॉमन सेंटर है। उसके क्या करना है इसने draw two tangent of smaller circle, इसमें दो टेंजेंट खींचने बड़े सर्कल से। टेंजेंट कैसे खींचते हैं, पहले लाइन को ज्वाइन कर दो, पी और ओ को जोड़ दिया, जब जोड़ते हैं उसको बाइसेक्ट कर दो, और पी और ओ को मैंने क्या करा बाइसेक्ट कर दिया, ये पॉइंट मान लो मिड पॉइंट निकल के आ गया। और मिड पॉइंट ओ डैश और ओ को कंपास से खोल के ओ डैश से मिलकर एक सर्कल बना लो, और जिन दो पॉइंट पर सर्कल काटता है ये सर्कल, वो हमारे पास कौन से आते हैं, पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट आता है, बस वहाँ से इसको जोड़ देते हैं, हमारा टेंजेंट बन जाता है। कंस्ट्रक्शन जो है आप लोग लिख सकते हो इस तरीके से, बहुत सिंपल तरीका है। इसका सेम और पार्ट में क्वेश्चन भी है, ये भी हम लोग यहाँ पर सॉल्व मैंने कर रखा है, आप देख सकते हो। कह रहा है draw a pair of tangent to a circle of radius six centimetre which are inclined to each other at sixty degree, ठीक है। तो यहाँ सिक्सटी नहीं बना सकते हम, हमने क्या करा, रेडियस खींच दिया, वन ट्वेंटी डिग्री एंगल बना दिया। अब आपको पता है यहाँ पर परपेंडिकुलर नाइन डिग्री का एंगल होता है, तो इस पॉइंट से नाइन डिग्री, इस पॉइंट से नाइन्टी डिग्री बना देना, जहां पर टच करेगा वो अपने आप ही सिक्सटी डिग्री निकल के आएगा। Also find the length of tangent, tangent की लंबाई भी निकालनी है, तो उसके लिए आप क्या कर सकते हो, यहाँ पर इसको इस तरह से आप जोड़ दो, इसे जोड़ दो, ठीक है। आपको ये दे रखा है सिक्स सेंटीमीटर रेडियस है ना, और ये आपका थर्टी डिग्री है, तो किसी भी राइट एंगल ट्रायंगल पे अगर एंगल पता हो और आपको एक साइड पता हो तो आप क्या निकालना हमें, टेंजेंट निकालना, बड़े आराम से निकाल सकते हो। कैसे, आपको होता है क्या, पी हो गया ना, पी अपॉन एच, तो ओ ए अपॉन पे एच, ए पी क्या आ गया अपने पास, P upon H sine thirty निकल के आ जाएगा, सिंपल है। ओ ए कितना है सिक्स, ए पी कितना हो गया निकालना है, sine thirty one upon two होता है, तो नहीं रुको रुको, बी अपॉन पे नहीं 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 रुको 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 रुको, गड़बड़ कर दी गड़बड़ कर दी, साइन थर्टी नहीं आएगा, साइन थर्टी नहीं आएगा, एक मिनट ना, मैंने क्या बोला, ये पी है, अच्छा पी अपॉन बी बनेगा ना, एच तो ये है, एच ये है, ये बेस है, ये परपेंडिकुलर है, तो ओ ए अपॉन पे ए पी ये बनेगा पी अपॉन बी, तो टेन एंगल थर्टी डिग्री आएगा। तो ओ ए कितना है सिक्स, ए पी कितना है, क्या कहते हैं निकालना है, tan thirty one upon root three होता है, तो आगे कितना ए पी आ गया सिक्स रूट थ्री, सिंपल है। तो ये लिख करके भी दिखा रखा है, आप देख के कर सकते हो यहाँ पर, ठीक है। नेक्स्ट चलते क्वेश्चन, ये आपके स्क्रीन के ऊपर। ओके, क्वेश्चन ट्वेल्व क्या कह रहा है, the following age wise chart of 300 passenger flying from Delhi to Pune is prepared by airline staff. Okay, find the mean निकालना। अरे इतना आसान क्वेश्चन है। मीन क्या होता है, मीन आपका होता है sigma of F I X I upon पे सिग्मा ऑफ एफ आई, ये होता है, ये निकालना है। अब यहाँ पर ना क्या दे रखा है, लेस देन टाइप दे रखा है। लेस देन टाइप से पहले आपको इंटरवल बनाना पड़ेगा, तो आपका इंटरवल कैसा आएगा बोलो, आपका इंटरवल रुको एक काम करते हैं, इंटरवल निकालने से पहले ना एक काम कर लेते हैं, इंटरवल निकाल तो लेते हैं यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर ईजी हो जाएगा। तो इंटरवल निकाला मैंने यहाँ पर, यहाँ पर क्या है, आप देखो डाटा क्या दे रखा है, ये आपको क्या एफ दे रखा है, नहीं, ये क्या आपका, ये आपका सी एफ है, एफ निकालना पड़ेगा। कैसे निकालोगे एफ, एफ कैसे निकालोगे, बहुत आसान क्वेश्चन है। पहला नंबर सेम होता है, फिर माइनस करते हैं, 44 में से 14 गया आपका 30 निकल के आएगा, 82 में से कितना 12 में 4 गया 8 आ गया और 38 निकल के आएगा। फिर इसमें से माइनस करोगे 4 में से 2 गया तो 2 निकल के आएगा, 13 में से 8 गया 5 52 आएगा। फिर इसमें से माइनस करोगे 0 18 5 50 आएगा। इसमें से फिर आप ये माइनस करोगे, ठीक है, तो 1 आ गया, चौबीस में से अठारह गया छः निकल के आ गया, ठीक है। फिर इसमें से ये माइनस करोगे सात में पाँच दो आ गया, आठ में चार गया चार आ गया, ठीक है। फिर इसमें से माइनस करोगे थर्टी निकल के आ गया। Let me check the values ताकि दिक्कत ना आए हमें कैलकुलेशन में। चौदह तीस अड़तीस बावन, चौदह अड़तीस बावन, पचास इकसठ बयालीस और तेरह, बिल्कुल सही जवाब है। फिर हमें इंटरवल ठीक करना पड़ेगा। इंटरवल कैसे ठीक होगा, जीरो से दस लिखोगे, दस से बीस, भाई बीस से कम, बीस तो दस, दस से कम, जीरो से दस, तो हो जाएगा।
बीस से तीस और तीस से चालीस, फिर चालीस से पचास, फिर पचास से साठ, फिर साठ से सत्तर और फिर सत्तर से अस्सी। फिर क्या होगा, आपको एक्स आई निकालना पड़ेगा। कैसे निकालोगे, upper limit plus lower limit divide two, तो पाँच, पंद्रह, पच्चीस, पैंतीस, पैंतालीस, पचपन, पैंसठ और पिचहत्तर आपका निकल के आ गया। अब लास्ट में क्या निकालना पड़ेगा, एफ आई एक्स आई निकालना पड़ेगा। डब्बा लगाना भूल गया मैं यहाँ पर। एफ आई एक्स आई मतलब एफ को एक्स से मल्टीप्लाई करना है, तो चौदह इंटू पाँच, तीस इंटू पंद्रह, अड़तीस इंटू पच्चीस, इसको मल्टीप्लाई करना मैं करूँगा बहुत टाइम लग जाएगा, जगह भी नहीं है, तो मैं यहाँ पर फास्ट सीधा रिजल्ट लिख देता हूँ, आपको मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा। तो ये आपका सेवेंटी है, ये आपका फोर फिफ्टी है, ये आपका नाइन फिफ्टी है, ठीक है, और ये आपका है वन एट टू जीरो, ठीक है, ये आपका है टू टू फाइव जीरो, ये आपका है थ्री थ्री फाइव फाइव, ये आपका है टू सेवन थ्री जीरो और ये आपका नाइन सेवेंटी फाइव, ठीक है। इसका सम दे रखा है वन टू सिक्स डबल जीरो, ये एफ आई एक्स आई हो गया। और एफ कितना दे रखा है आपको तीन सौ, ये टोटल कितना हमारे पास, ये आपको तीन सौ दे रखा है। अब फॉर्मूला क्या होता है, मीन दे रखा है one two six double zero upon पे तीन सौ निकल के आएगा, जीरो जीरो कैंसिल हो गया, जीरो जीरो कैंसिल हो गया, छः दो आठ यस कट जाएगा, तीन चौक बारह, तीन दूनी छः, तो मीन जो है आपका वो बयालीस निकल के आ जाएगा। तो ये ध्यान रखना कि एफ और सी एफ में क्या अंतर होता है, ध्यान से। नेक्स्ट थर्टीन आपके स्क्रीन के ऊपर। अब आ गया हमारे पास case study based problem. A light house is a tall tower with light near the top there is ना, ओके ये नीड नहीं है हमारा, नहीं पढ़ रहे हैं। ये क्वेश्चन पे आओ, क्वेश्चन पे आते हैं। कह रहा है it is approximately forty metre high, ये आपका ए बी जो है फोर्टी मीटर हाई है, एंड it has been इतना इतना, a ship a boat are coming towards, एक तरफ शिप है एक तरफ बोट है, ये शायद आपका बोट है, ये आपका बोट है, ठीक है, और ये आपका शिप है, ये बोट हो गया, ये शिप है, ठीक है। एंगल ऑफ डिप्रेशन, यहाँ से डिप्रेशन पड़ रहा है आपका कितना, बोट में पड़ रहा है थर्टी डिग्री, इसे पड़ा सिक्सटी डिग्री, ओके। अब क्या क्या पूछा है, मतलब अगर जेड बनेगा तो ये आपका थर्टी डिग्री है, थोड़ा डार्क करता हूँ, ठीक है, और ये आपका सिक्सटी डिग्री है और ये आपका थर्टी डिग्री है, ठीक है। पहला क्वेश्चन क्या पूछा है, which of the two boat ship is near to the light house, कौन सा पास में होगा, सिंपल सी बात हो, ये आपका साठ डिग्री है, जो एंगल बड़ा होता है वो नजदीक होता है, और एंगल बड़ा और नजदीक, इसका मतलब साठ और तीस में एंगल बड़ा कौन सा, साठ का है, इसका मतलब शिप नजदीक है, तो पहला आंसर क्या आएगा, शिप is nearer, ठीक है, ship is nearer to the light house, ये पहला क्वेश्चन हो गया। Find its distance from the light house, हमें लाइट हाउस से इसका डिस्टेंस निकालना है, ठीक है। लाइट हाउस कितना, लाइट हाउस दे रखा forty metre high, okay, right angle triangle बनाना है, ठीक है, मान लो ये हो गया, ये आपका दे रखा फोर्टी मीटर हाई दे रखा है, ये एंगल बन रहा है सिक्सटी डिग्री, डिस्टेंस निकालना एक्स, तो ये मान लो ए हो गया, बी हो गया, ये सी पॉइंट हो गया, इस तरीके से एग्जाम्पल, ठीक है, नहीं नहीं ए बी सी, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। क्या आएगा हमारे पास, ए बी पता है, अपॉन बी सी निकालना, P upon B ten sixty निकल के आ गया, ठीक है। ए बी कितना हमारे पास फोर्टी, बी सी कितना हमारे पास x, ten sixty root three होता है, तो x root three equal to forty आ जाएगा, तो एक्स कितना आ गया फोर्टी अपॉन पे रूट थ्री निकल के आ जाएगा, सिंपल है, मीटर में आंसर आ गया। नीचे रूट रखते नहीं है, रेशनलाइज करना चाहो कर सकते हो, forty root three upon three metre आपका आंसर निकल के आएगा। Let me check the answer ताकि दिक्कत ना हो कोई भी बात में, है ना।
आपका जो आंसर है D B equal to B C equal to forty root three upon three, ठीक है। नेक्स्ट टू कह रहा find the time taken by the boat to reach the light house, find the time taken by the boat to reach the light house if it's is moving इतना इतना। ओके, स्पीड दे रखी है कितनी, स्पीड दे रखी है हमें ट्वेंटी किलोमीटर पर आवर, ठीक है, पर आवर की बात कर रहा है, ठीक है। अब इनने बोला कि कितना टाइम लग रहा है, ठीक है, अभी निकालते हैं, अभी निकालते हैं। ट्वेंटी किलोमीटर को पहले मीटर में बदल लो, क्योंकि हमें डाटा किसमें दे रखा है, डाटा में पता है किसमें, डाटा में पता है किसमें, मीटर में पता, तो इसे मीटर में बदलो। ट्वेंटी थाउजेंड हो गया इस तरह से, अपॉन पे एक घंटा है ना, तो एक काम करो साठ मिनट कर दो इस तरीके से, साठ मिनट, तो इससे खत्म हो गया, दो तीन छः हो गया। इसका मतलब स्पीड कितनी आ गई, स्पीड जो है वो आ गई आपकी हज़ार अपॉन पे तीन मीटर पर मिनट जो है आपकी स्पीड निकल के आ गई, ठीक है। टाइम निकालना ना, इसलिए बता रहा हूँ मैं आपको। अब आपको क्या करना पड़ेगा, पहले आपको डिस्टेंस निकालना पड़ेगा, बीडी कितना निकल के आया, कितना दूर है हमारे पास, बीडी कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया तो निकालना पड़ेगा ना। तो कहाँ निकालते हैं, यहीं पर निकाल लेते हैं। ये आपका तीस दे रखा है, नहीं ये आपका चालीस है, तो ये ट्रायंगल कुछ ऐसा बन रहा है आपका, ये ट्रायंगल कुछ आपका ऐसा, ये आपका चालीस है, है ना, ये एंगल बन रहा है थर्टी डिग्री, तो ये हो गया ए, ये हो गया डी, ये हो गया बी, तो हम बोल सकते हैं कि B D A B upon पे B D equal to tan thirty निकल के आ गया, ठीक है। अच्छा ए बी कितना है, फोर्टी अपॉन बी डी हमें नहीं पता, एक्स मान लो tan thirty one upon root three हो गया, तो हमारे पास फोर्टी रूट थ्री निकल के आ गया, फोर्टी रूट थ्री मीटर, ये आपका डिस्टेंस आ गया, लिख दो यहाँ पर। तो डिस्टेंस कितना है, डिस्टेंस हमारे पास है फोर्टी रूट थ्री मीटर निकल के आ गया। टाइम क्या होता है, टाइम इक्वल टू होता है हमारे पास स्पीड मल्टीप्लाई बाय डिस्टेंस। नहीं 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 नहीं, टाइम क्या होता है, टाइम क्या होता है, टाइम क्या होता है, स्पीड इक्वल टू होता है, एक तो साइंस बहुत कमजोर है ना मेरी, स्पीड इक्वल होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम, तो टाइम होता है डिस्टेंस अपॉन पे स्पीड होता है, ओके, तो टाइम होता है डिस्टेंस अपॉन पे स्पीड, ठीक है, तो कितना आ गया, इससे खत्म हो गया है ना, तो मेरे ख्याल से आ गया आपका, अ, चार तीन बारह, हाँ, हम्म, रुको रुको रुको, चार तीन बारह रूट थ्री अपॉन पे हंड्रेड, टाइम आ गया मिनट में, ये आ गया आपका मिनट में, ठीक है, और रूट थ्री होता है वन पॉइंट सेवेंटी थ्री, तो टी आ गया twelve multiply one point seventy three upon पे हंड्रेड, ठीक है, ये आपका मिनट में आएगा। तो कैलकुलेशन कर लेते हैं इसके फटाफट से कितना निकल के आ रहा है इसका आंसर, ये आ गया two point zero seven six minute, two point zero seven six minute जो है आपका आंसर निकल के आने वाला है। सही है ना, कैलकुलेशन चेक कर लो एक बार, सब ठीक है कि नहीं। तो सिक्सटी अपॉन पे, सिक्सटी अपॉन पे टू थाउजेंड इंटू पर, हाँ सिक्सटी ऊपर अपॉन में इतना फोर्टी रूट थ्री, ठीक है, forty root three multiply by sixty upon two thousand, two three six multiply ना, ठीक है, ट्वेंटी किलोमीटर है ना, हज़ार अपॉन तीन आया।
चलिए चलिए second part, find the time taken by the boat to reach the lighthouse if it is moving at a rate of 20 kilometre per hour. अच्छा स्पीड दे दी यहाँ पर, स्पीड क्या बोल गया, स्पीड बोल गया 20 किलोमीटर प्रति घंटा है, पर आवर है। एक काम करो, आवर में नहीं करते, मीटर में सारा डाटा दे रखा है, मीटर में बदल लो से, मीटर अपॉन पे इसको 60 मिनट कर लेते हैं, मिनट कर लेते हैं, ठीक है, ऊपर मीटर हो गया, इससे ख़त्म हो गया, ठीक है, और दो तीन छः हो गया, तो हज़ार बटे पर हज़ार बटे तीन आपका क्या आ गया, मीटर पर मिनट निकल के आ जाएगा। ये आपकी स्पीड हो गई। डिस्टेंस और निकाल लेते हैं, क्यों, अगर हमें डिस्टेंस और स्पीड पता हो तो टाइम क्या होता है, टाइम इक्वल होता है डिस्टेंस अपॉन स्पीड, और हमारा काम बन जाएगा, ठीक है। चलिए तो डिस्टेंस कितना निकाल लेते हैं, डिस्टेंस कितना है निकाल लेते हैं, एक मिनट रुक जाओ, ये मिटा दूँ मैं सारा, ठीक है। डिस्टेंस निकालना ना हमें, कौन सा बी से बोट की बात करिए ना, ये डिस्टेंस निकालना है, तो आपको पता है ये कितना दे रखा है आपको, 40 दे रखा है। तो अगर मैं बात करूँ इन ट्राइंगल ए बी डी की, है ना, तो ए बी आपको गिवन है और बी डी हम डिस्टेंस निकाल रहे हैं 10, ये आपका 30, वन अपॉन रूट थ्री होता है। तो ए बी कितना है, चालीस root three equal to B D निकल के आ गया, तो डिस्टेंस आ गया चालीस रूट थ्री। आइए यहाँ पर आ जाओ, डिस्टेंस कितना आ गया, फोर्टी रूट थ्री आपका निकल के आ जाएगा। अब क्या करेंगे, डिस्टेंस हो गया फोर्टी रूट थ्री, ठीक है, अपॉन पे स्पीड कितनी हो गई हज़ार, और मल्टीप्लाई बाय तीन ऊपर चला जाएगा इस तरीके का, ठीक है। तो आपको सॉल्व करने कितना निकल के आएगा, सॉल्व करने पर आएगा मेरे ख्याल से ये, जो कि आपका आंसर निकल के आएगा zero point two zero seven six minute निकल के आएगा। बहुत ही छोटा समय, मेरे ख्याल से इसको जो है सेकंड में कन्वर्ट कर देंगे वही सही रहेगा, ठीक है। Zero point two zero seven six minute में कुछ गड़बड़ लग रहा है मेरे को, क्योंकि मेरे कैलकुलेशन करने पर इतना आंसर आ रहा है और जो आपको दे रखा है ना आपके सोल्यूशन में वो दे रखा है two point zero seven six, two point zero seven six. तो क्या गड़बड़ हुई है मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि मैंने गलत किया है या फिर मेरा ठीक है और कैलकुलेशन में एनसीईआरटी ने मतलब सीबीएसई ने गड़बड़ करी है। नाउ चलते हैं लास्ट क्वेश्चन आपका 14 आपके स्क्रीन के ऊपर। Krishna Nagar is a small town in Nadia district of West Bengal. Krishna Nagar clay dolls are unique in their realism and quality of the finished. Okay, they are created by the modeling coils of clay over a metal frame. The here is the few image of the some clay dolls of Krishna Nagar. ठीक है, डॉल 1, डॉल 2, डॉल 3 और डॉल 4, चार इमेज दे रखी है। आगे बोला है the ratio of the diameter of red spherical apple, यहाँ पर रेड स्पेरिकल एप्पल दे रखे हैं, ठीक है, and the ratio of the diameter of the red spherical apple in doll 1 to the spherical orange in doll 2 is two ratio three. Okay, हमारे पास डॉल 1 और डॉल 2 में, डॉल 1 में जो हमारे पास रेड स्पेरिकल एप्पल है और डॉल 2 में जो ये।
ऑरेंज स्पेरिकल एप्पल है हमारे पास, दो तरह के एप्पल हैं, उनका डायमीटर का रेशियो दे रखा है, तो हमारा डी वन डी टू है, तो डी वन आपको डी वन अपॉन पे डी टू जो है आपको क्या दे रखा है, टू अपॉन थ्री दे रखा है, ठीक है। डायमीटर का रेशियो, अगर डायमीटर का रेशियो दे रखा है तो कितना आएगा अपने पास, आपका रेडियस का रेशियो भी सेम निकल के आएगा, तो आपका आर वन अपॉन पे are to भी कितना आएगा आपका, वही आएगा टू अपॉन में थ्री रेशियो, सेम रेशियो निकल के आपके पास आने वाला। बोलो बात समझ में आई या नहीं, सेम रेशियो निकल के आएगा, ठीक है। In doll three, doll three male doll of blue colour has cylindrical body and a spherical head. जो डॉल थ्री जो है, जो कि ब्लू कलर का है, ये ध्यान सुनना, सिलेंड्रिकल बॉडी है और स्पेरिकल हेड है, तो ये सिलेंड्रिकल बॉडी और स्पेरिकल हेड है, ठीक है। आगे चलते हैं। The spherical head touches the cylindrical body, okay. The radius of the both of spherical head cylindrical is three centimetre, okay, and the height of cylinder is ना, तो हाइट दे रखी है आपको एट सेंटीमीटर, रेडियस दे रखा सिलेंड्रिकल उसका थ्री सेंटीमीटर, और ठीक है सेम सेम है बेस ना। What is the ratio of the surface area of red spherical apple to doll one doll two, okay. पहला क्वेश्चन, तो हमारे पास क्या है, रेड का क्या पाई आर वन का square, four pi R one का स्क्वायर अपॉन पे फोर पाई are to का स्क्वायर, यही आएगा। फोर पाई से खत्म हो गया, तो आर वन अपॉन पे are to का होल स्क्वायर आ गया, जो कि आपका आ गया टू अपॉन थ्री का होल स्क्वायर, जो कि आपका फोर अपॉन पे नाइन निकल के आ गया, मतलब फोर रेशियो नाइन इसका आंसर निकल के आ जाएगा। Let me check the answer, four ratio nine बिल्कुल एग्जैक्टली सही जवाब है। नेक्स्ट चलते हैं, हमारे पास क्या बोला, लास्ट क्वेश्चन सेकंड पार्ट कह रहा है the blue doll of doll three is melted and its clay is use to make the cylindrical drum of doll four. Okay, तो डॉल थ्री को पूरा पिघला के, ये एग्जांपल लेते हैं, इसको ड्रम बनाया जा रहा है। अच्छा, तो सिलेंडर है, ऊपर स्पेयर है, इसको पिघाल के मेल्ट करके सिलेंडर बनाया जा रहा है, तो वॉल्यूम सेम होगा, तो volume of doll three is equal to volume of drum, volume of drum three is equal to volume of क्या आएगा आपका doll three, sorry doll three equal to volume of drum आपका निकल के आएगा। अब डॉल थ्री में क्या चीज़ है, सिलेंडर है, ऊपर स्पेयर है, सिलेंडर का क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, आर कितना सिलेंड्रिकल का पीछे बताया था इसने, थ्री का स्क्वायर इंटू आठ, थ्री का पाई आर स्क्वायर इंटू आठ निकल के आ गया, प्लस में ऊपर क्या स्पेयर है तो four upon three pi R का क्यूब, आर सेम सेम था, थ्री का क्यूब, वॉल्यूम ड्रम कितना पाई आर स्क्वायर, रेडियस कितना है थ्री है, तो थ्री का स्क्वायर इंटू एच हमें नहीं पता, तो हम क्या करते हैं पाई इंटू थ्री का स्क्वायर कॉमन कर लें, तो क्या बचेगा हमारे पास आठ प्लस में four upon three, four upon three multiply by three बचेगा इस तरीके से, बराबर है पाई इंटू पर नाइन इंटू पर एच निकल के आ गया, ठीक है। तो तीन तीन नौ से नौ कट खत्म, पाई से पाई खत्म, ये हो गया आठ प्लस में तीन से तीन खत्म, चार इक्वल टू आपका हाइट निकल के आ गया, हाइट आ गया आठ चार बारह सेंटीमीटर जो है आपका हाइट निकल के आ जाएगा इस प्यारी सी ड्रम का, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आपका पूरा का पूरा Sample Paper होता है खत्म। आप मुझे बताना कि क्या पूरे Sample Paper में कोई भी ऐसा क्वेश्चन जो आप, जिसने आपको परेशान किया हो, इतना आसान पेपर जो है आपके सीबीएसई ने सैंपल में बनाया, तो उम्मीद रखना पेपर भी इजी ही आएगा। तो इसे प्रिपरेशन कैसे करनी है, एनसीईआरटी, एनसीईआरटी एग्जाम्पल से लास्ट टेन ईयर से, और फिर अपने, अ, कुछ Sample Paper हम करेंगे इसी प्लेटफॉर्म पे। तो जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब यहाँ से कर लें। मिलते हैं अपने, अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा।